हरियाणा में जो pm kusum yojana के तहत solar water pump के लिए किसानों ने जो अप्लाई किया था उसके नाम घोषित कर दिए हैं, उसकी list जारी कर दी गई है। उस list को हम कैसे देखें उसकी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। और गवर्नमेंट ने यह भी चेतावनी दी है कि जो अब पेमेंट करनी है उसको थोड़ा ध्यानपूर्वक करें, तो वो क्या चेतावनी दी है उसकी भी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। और कौन सी वेबसाइट से आपको वो पेमेंट करनी है सारी डिटेल इस वीडियो में मिलेंगी। तो पेमेंट करने से पहले ये वीडियो जरूर देखें। तो देख लेते हैं पूरी अपडेट क्या है। अगर आपको list देखनी है कि किन किन लोगों के solar पंप जिन्होंने आवेदन किए थे उनके नाम आए हैं, तो list के लिए आपको hareda dot G O V dot in की वेबसाइट पर आना है। हरियाणा गवर्नमेंट की ये इस तरह की वेबसाइट है, department of new and renewable energy. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए व्हाट्स न्यू में क्या है, यहाँ पर लिखा है सत्रह आठ दो हजार तेईस को जो वाटर solar water pump थे, एप्लीकेंट थे, उनकी list जारी कर दी है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये list यहाँ पर मिल जाएगी देखने को। ये public notice and all merge, इस पर क्लिक करेंगे तो पीडीएफ के रूप में आपको ये मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ सारी डिटेल इन्होंने लिखी हुई है, यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल लिखी है। तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन कुछ दी है, देखिए क्या इंस्ट्रक्शन है ये सारी, कि हरियाणा सरकार के नियम के अनुसार जो एक एचपी से दस एचपी क्षमता तक के वर्ष 2019 से 2021 से लंबित लंबित बिजली ट्यूबवेल आवेदकों को solar पंप दिए जाएंगे। दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण और उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है जो ऐसे तैंतीस हजार आठ सौ पंद्रह आवेदकों में से सिर्फ चार हजार तेईस किसानों ने solar पंप का ऑनलाइन प्रक्रिया से चयन किया गया है। ठीक है, तो सिर्फ चार हजार तेईस लोगों किसानों का ही चयन किया गया है इसमें। और दूसरी जो प्रक्रिया है वो थी M I C A D A पर ड्रॉप मोर क्रॉप स्कीम के अंतर्गत भी solar पंप दिए जाएंगे, जिसके लिए एम आई सी डी ए के ऑनलाइन पोर्टल पर आवेदन होगा। ठीक है, तीसरी जो स्कीम है अन्य आवेदकों से सरल पोर्टल पर solar पंप के पैंतालीस सौ अड़तीस आवेदन प्राप्त हुए हैं। एक यहाँ पर देखिए क्या न्यूज है पूरी, यहाँ पर देखिए और है बिजली ट्यूबवेल आवेदकों तथा सरल आवेदकों को मिलाकर उनचास हजार इकसठ आवेदन प्राप्त हुए थे, जिनमें से कुल पैंतालीस हजार छह सौ अड़तालीस आवेदन सही पाए गए हैं और चौंतीस सौ तेरह आवेदन डुप्लीकेट फैमिली आईडी व पहले से पंप लगा होने के कारण रद्द कर दिए गए हैं। तो चौंतीस सौ तेरह आवेदन है वो रद्द किए गए हैं। तो छह तरह के आप पंप लगवा सकते हैं, तीन एचपी का डीसी, साढ़े सात एचपी, दस एचपी समरसीबल, दस एचपी एसी, दस एचपी डीसी, दस HP AC universal controller submersible. ठीक है, छह तरह के ये हैं।
और यहाँ पर दिया है इंस्ट्रक्शन, विभाग द्वारा वर्तमान में केवल उपरोक्त छह श्रेणियों के पंप ही दिए जाएंगे। बाकी अक्षमता के पंपों के लिए भारत सरकार से आवेदन किया गया है, जिनके रेट भी जल्दी आने की संभावना है, जिसके बाद दोबारा पोर्टल बचे हुए आवेदनों के लिए खोला जाएगा। जो आवेदन बच गए हैं, जितने इन्होंने पूरे करने हैं आवेदन, तो उनके लिए दोबारा से पोर्टल है, तो दोबारा से पोर्टल खोला जाएगा उन आवेदनों के लिए, ठीक है। अब देखिए, जो जमा राशि जमा करानी है लोगों को, जिनकी नाम list में आए हैं, उनको इस वेबसाइट से आपको ये जमा राशि जमा करानी है, pmkusum.hareda.gov.in, ठीक है। इस पर हम जाएंगे अभी और देख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, कैसे आपको वहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको किसान को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको अपनी saral id, अपना फ़ोन नंबर यूज करना है। जो आपने saral haryana portal से अप्लाई किया था, वहाँ आपको saral id मिली है, या तो उससे अप्लाई लॉगिन कर सकते हैं, अपने फ़ोन नंबर से लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद जो मोबाइल नंबर फैमिली आईडी में दिया है उस पर ओटीपी जाएगा, उसके बाद आप इंटर कर सकते हैं। इसके बाद किसानों को अपने पंप की क्षमता को दी हुई छह श्रेणियों में से अपनी ज़रूरत अनुसार चयन बदल भी सकते हैं। अगर आपने पहले कोई इन छह श्रेणियों में से कोई भी चयन कर लिया हो तो उसका आप बदल सकते हैं। किसी ने साढ़े तीन एच पी का लिया है, मान लो उसने दस का लेना है, तो वह वहाँ पर आप बदल भी सकते हैं उसको, ठीक है। तो यहाँ पर क्या और बताया है, किसानों को अपनी प्राथमिकता अनुसार तीन कंपनियों का चयन करना पड़ेगा और कंपनी चयन फार्म जो पोर्टल पर उपलब्ध होगा को विविध रूप भरकर पोर्टल पर अपलोड करना के बाद चालान जनरेट हो जाएगा। वहां से कोई भी कंपनी तब तक चयन के लिए उपलब्ध होगी जब तक उसकी अक्षमता पूरी नहीं हो जाती। जैसे मान लें किसी के सौ solar पंप उस कंपनी के हैं और सौ किसानों ने इसका आवेदन कर दिया है, तो वो कंपनी दोबारा वहां पर पोर्टल पर आपको नजर नहीं आएगी। यहाँ पर यही यहाँ पर दिखाया गया है, बताया गया है। चालान में पंप की दी हुई राशि किसान को आरटीजीएस या एनईएफटी के माध्यम से चालान में दर्शाए गए वर्चुअल अकाउंट, जो सभी किसानों का अलग अलग होगा, अपने ही बैंक खाते में से उन्होंने नेट बैंकिंग के द्वारा जमा करानी होगी। अपने बैंक अकाउंट से ही उसको जमा करानी है उसने, ठीक है। राशि जमा करने के बाद pmkusum.hareda.gov website पर जाकर पेमेंट वैलिडेट करने के लिए ट्रांजैक्शन जो या यूटीआर नंबर को चलान में लिखकर अपलोड करने के बाद ही आवेदक को पूरा आवेदन को पूरा माना जाएगा, ठीक है। इसके बाद विभाग द्वारा सभी कंपनियों को किसान के चयन अनुसार कार्य आदेश जारी कर दिए जाएंगे। पात्रता और आवश्यक दस्तावेज क्या है यहाँ पर देखिए, परिवार पहचान पत्र, आवेदक के परिवार के नाम पर पहले से solar कनेक्शन ना हो, ये सबसे ज़रूरी बात है। यहाँ पर आवेदक के पास बिजली आधारित पंप ना हो, आवेदक के नाम पर कृषि भूमि की जमाबंदी या फर्द होनी चाहिए। हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण के सर्वेक्षण के अनुसार उन गांवों में जहां भूजल स्तर 100 फीट से नीचे चला गया है, सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली की स्थापना अनिवार्य है। अन्य को भूमिगत पाइपलाइन या सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली को लगाना अनिवार्य होगा। धान उगाने के लिए किसान जिनके क्षेत्र में एच डब्ल्यू आर ए की रिपोर्ट के आधार पर भू जल स्तर 40 मीटर से नीचे गिर गया, वह किसानी योजना के पात्र नहीं है। solar पंप की स्कीम है जो तेईस चौबीस की नियम या शर्तों की विस्तृत जानकारी के लिए आप इस साइट पर जा सकते हैं। आवश्यक जानकारी भी है यहाँ पर। किसान अपने से संबंधित जानकारी व पंप के चुनाव संबंधित विवरण ध्यान से भरें। किसान अपने खेत के साइज, पानी के लेवल और पानी की जरूरत के अनुसार टाइप और पंप का चयन करें। किसान को अपने खेत में केवल बोर करवा कर ही देना होगा, बाकी पंप स्थापना का कार्य फर्म द्वारा किया जाएगा। टेंडर कीमत के आधार पर जो लाभार्थी किस, हिस्सा किसान द्वारा दिया जा रहा है, यदि नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा विभाग भारत सरकार द्वारा बेंचमार्क लागत आधार पर कीमतें तय करने के पश्चात उसमें अंतर आता तो किसान को वह लागत देनी पड़ेगी। ठीक है, पैंतालीस हजार छह सौ अड़तालीस आवेदकों की जो सूची विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध है, इनकी छंटनी विभाग में उपलब्ध पीपीपी डाटे से की गई है। इनके अतिरिक्त सर्वे के दौरान या पंप लगाने की प्रक्रिया के दौरान यह पाया गया कि किसान के परिवार पहचान पत्र पर पहले से ही पंप आवंटन है तो उस किसान का पंप रद्द कर दिया जाएगा एवं विभाग की स्कीम दिशा निर्देशों के अनुसार कार्रवाई की जाएगी। इसलिए ऐसे किसान लाभार्थी हिस्सा ना जमा करवाएं। देखो यहाँ पर ये चेतावनी जो मैंने लिखी थी, पैसा जमा कराने से पहले ये देखें तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है जिन्होंने पहले से ये पंप ले रखे हैं अपनी फैमिली आईडी के, ऐसे किसान अपनी जो राशि है वो जमा ना कराएं। सख्त आदेश हैं ये, उनको पंप नहीं दिए जाएंगे। तो यहाँ पर पूरे यहाँ पर कंपनियों के नाम भी वगैरह आपने दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। और नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर list आ जाती है, ये आपके आपको list मिल जाएगी, जो जो जिसने अप्लाई किए थे उनकी यहाँ पर list दी हुई है। आप अपनी फैमिली आईडी के हिसाब से अपना नाम वगैरह चेक कर सकते हैं। ये list आपको हरेडा की वेबसाइट पर मिल जाएगी। ठीक है, तो पूरी list आपको यहाँ पर मिल जाएगी देखने को, यहाँ पर आप पूरी list देख सकते हैं।
अब हम बात करते हैं इस वेबसाइट की जहां से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, जिस यानी कि पैसे जमा करने हैं। आप list यहां पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस साइट पर आ गए हम pmkusum.hareda.gov.in। आप यहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वही जो मैंने अभी आपको दिखाया था list वगैरह। या और अब apply for apply to deposit beneficiary share and selection of vendor, यहाँ पर आप अपना जो आपने पैसे जमा कराने हैं वो और वेंडर का सिलेक्शन यहाँ से करेंगे। इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर saral id या मोबाइल नंबर से गेट ओपीटी करके लॉगिन हो जाएंगे। और बाकी का प्रोसेस मैंने आपको पहले ही बता दिया है, आगे जैसा प्रोसेस होगा उसके हिसाब से आप कर लेना, ठीक है। तो यही तो यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करनी थी। जिन लोगों के water pump, solar water pump निकले हैं उनकी list आपको यहाँ पर मिलेगी। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप सीधे आ जाएंगे। इस वेबसाइट का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आपने जो जमा राशि जमा करनी है, solar पंप की राशि जो गवर्नमेंट ने तय की है वो वहाँ पर आप कंप्लीट कर पाएंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।